हेलो दोस्तों, मैं आप सभी का दोस्त संजीत सिंह Singh Ayurved में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। जैसे कि दोस्तों, बहुत दिनों बाद आप सभी से राब्ता हो रहा है, बात हो रही है, तो बहुत खुशी हो रही है कि आप सभी के बीच में आज दोबारा आने का मौका मिला। तो दोस्तों, आज आप सभी के सामने आने का मौका इसलिए मिला कि हमने एक नया जो तीला था, वैसे तो मैंने पीछे भी बता दिया था, लेकिन अब इसको हमने दोबारा तैयार किया तो उसका रिजल्ट हमें बहुत बेहतरीन मिला कच्छू संखिया तिले का। और बनाना भी कुछ ज़्यादा कठिन नहीं है, आसान तरीका है। तो सोचा कि आज आप सभी से राब्ता किया जाए, प्यार मोहब्बत की बातें की जाएं और आप सभी के साथ गपशप लड़ाई जाए और कुछ तमाम नुस्खों के बारे में आपसे बात की जाए, क्योंकि आप एक हमारी फैमिली की तरह हैं जिन्होंने सिंह साहब जी को, मुझे या हमारे साथ जुड़े हर एक इंसान को, अरबाज जी, खुर्शीद जी या सोहन लाल जी, या इन सभी को आपने खूब प्यार दिया। तो इसी तरीके से आपका जो प्यार है हमें बहुत ही आगे लेके जा रहा है और हमें बहुत खुशी है कि आप हमें इतना प्यार दे रहे हो और हमें और ज़्यादा ही उत्तेजित जोशीला बना रहे हो कि ज़बरदस्त से ज़बरदस्त बेहतरीन हमारे बुजुर्गों के, हमारे बड़े बड़े हकीमों के जो तमाम नुस्खे हैं आप सभी के सामने रखे जाएं और हम लेकर आ रहे हैं, बना रहे हैं और उनके रिजल्ट भी बता रहे हैं। तो दोस्तों, आप सभी का ज़्यादा समय ना ख़राब करते हुए आज एक बहुत ही बढ़िया नुस्खा आपके लिए कच्छू संखिया का मैं लेके आया हूँ। आपने दोस्तों क्या करना है, पहले आपने कच्छू खोपड़ी ले लेनी है इस प्रकार, जो आपको पहले भी मैंने दिखा रखी थी। एक हमारी यूज़ हो गई तेल में, एक हमारे पास ये रह चुकी है। तो इसको आपने अच्छे से साफ कर लेना है हाइड्रोजन के साथ। हाइड्रोजन सिक्सटी परसेंट वाली हो और ये बहुत मुश्किल से मिलती है, तो बहुत सोच समझ के आपने बात आगे करनी है और लेनी है। इसको ले लेना, अच्छे से उसके साथ धो लेना है और इसका आपने सौ ग्राम बुरादा ले लेना है। ठीक है दोस्तों, इसका बुरादा करने में बहुत मेहनत लगेगी, बहुत कठोर है ये। ठीक है, ये देखिए, और इसको अच्छे से आपने पीस कर सौ ग्राम आपने इसका बुरादा ले लेना है। बुरादा लेकर उसको रख लें। उसके बाद आपने दोस्तों क्या करना, अपना संखिया ले लेना है आपने पैंतालीस ग्राम। ठीक है दोस्तों, हमारा संखिया लेना है आपने पैंतालीस ग्राम। इसको शुद्ध करने की जरूरत नहीं है, आप इसको ऐसे ही ले सकते हो। इसको क्या करना है, संखिया को पैंतालीस ग्राम को ऐसे का ही ऐसा रख लेना। उसके छोटे छोटे आपने टुकड़े कर लेने हैं, हल्की हल्की आ, कोई चोट मारकर या खरल में तोड़ लें, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो आपने 45 ग्राम अपना संखिया भी ले लेना है। ठीक है जी, सुमलफार संखिया अपना वो भी रख लें। उसके बाद दोस्तों आपने क्या करना है, आपने लेनी है मालकंगनी। ठीक है दोस्तों, ये आपने लेनी है तीस ग्राम। मालकंगनी लेकर आपने अपनी इसको ध्यान रखना मालकंगनी का तेल आपके कहीं लगे ना। ठीक है दोस्तों, बहुत आराम से, शांत स्वभाव से, तरीके से हर एक चीज़ को आपने संभाल कर रखना है, अभी कहीं आपको भी नुकसान ना हो किसी चीज़ का। तो आपने मालकंगनी भी ले लेनी है अपने पीस कर, ठीक है जी। इसको चाहे आप पीसें भी ना, इसको दादड़ फादड़ कर लें ओखली में, ठीक है दोस्तों। ये भी आपने तीस ग्राम ले लेनी है, इसको भी आपने रख लेना है। जब आपकी तीन चीज़ें, कच्छू खोपड़ी का बुरादा, संखिया और मालकंगनी, ये तीन चीज़ें जब आपके पास आ जाएं, इनको साइड में रख लें। उसके बाद आपने लेना है जैतून का तेल, ठीक है दोस्तों। जैतून का आपने तेल लेना है और ये आपने लेना है सात सौ ग्राम, ठीक है दोस्तों। और उसके बाद आपने क्या करना है, इस तेल को आप एक लीटर तेल ले लें दोस्तों। अगर आप बड़ी मिकदार में बनाओगे, अगर आपने बीस बंदों को देना है तो आप इसका एक लीटर तेल ले लें जैतून का, ठीक है दोस्तों जी। और हज़ार एम एल का एक बीकर ले लें इस प्रकार, ठीक है दोस्तों। क्या करना है, जो आपने कछुए का, माल कंगनी का, संखिए का बुरादा लिया है, क्या करना है, इसके अंदर तेल डालकर, ठीक है दोस्तों, आपने उसके अंदर अपना पहले दिन डालना है कच्छू बुरादा। हल्की आंच पका लेनी है, एक चूल्हे पे ले लें या गैस सिलेंडर पे, किसी भट्टी पे उसको रखें, तवा लें, ठीक है दोस्तों, तवा लेके उसके ऊपर रेत डालें, ठीक है जी, हल्की सी, जिसके ऊपर आपका ये बीकर टिक सके अच्छे से, भी ज़्यादा सेक ना पकड़े। फिर उसके अंदर आप अपना कच्छू बुरादा डालें। कच्छू बुरादा डालने के बाद आपने उसके अंदर तेल डाल देना है और उसको छः घंटे आंच पे पकाना है, बिल्कुल धीमी आंच पे, कि ये धुआं ना छोड़े। और इसके ऊपर एक आपने कोली टाइप या कुछ प्लेट टाइप रख देना है कि कोई गंदगी ना इसमें जाए और उसका धुआं है ज़्यादा ना उड़े। तो क्या करना है दोस्तों, एक बात और बता दूं कि जब इसके अंदर कच्छू ऑयल पकना शुरू हो जाएगा, ऐसे से उबाला सा देगा थोड़ा सा, तो आपने घबराना नहीं है, बहुत गंदी स्मेल छोड़ेगा, पर लेकिन आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। और ये ना सोचना कि वो ख़राब हो जाएगा, ये ख़राब बिल्कुल नहीं होगा। आप कहीं सोचे कि चिपक गया या गल सा गया, नहीं, बल्कि वो हमारी दवाई तैयार हो रही है, हमारा ऑयल तैयार हो रहा है। क्या करना है, जब कच्छू बुरादा इसमें आप डाल लोगे, उसको छह घंटे एक दिन पका लोगे, उसके अगले दिन आपने प्लेट नहीं उठानी। जब छह घंटे के बाद आप इसको बंद करोगे गैस को, ध्यान रखना है कि आपने इसके ऊपर से प्लेट नहीं उठानी, उसको ढका रहने देना है। उसके बाद दोस्तों अगले दिन आपने जो आपकी मालगंगनी है तीस ग्राम कूटी हुई, वो डालनी है, फिर उसको छह घंटे पकाना है। ठीक है दोस्तों, दूसरे दिन तो अपना क्या करना है, फिर सातों सात मालगंगनी घेरते ही उसके ऊपर प्लेट रख देनी है। उसके बाद दोस्तों तीसरे दिन जब आप फिर दोबारा आओगे, उसके अंदर आपने अपना संखिया घेर देना है। संखिया गिराने के बाद उसको फिर ढक देना है, फिर छह घंटे की आपने इसको आँच देनी है। इसी प्रकार तीन दिन आपने छह छह घंटे की हर एक चीज को छह छह घंटे की आपने आँच देनी है, कच्छू को, मालकंगनी को और संखिए को, जैतून के तेल में, ठीक है जी, हजार एम एल के बिक्कर में, ठीक है जी। और क्या करना है फिर लास्ट में चौथे दिन जो आपको कच्छू गोलियां बताई थी मैंने, आप पीछे वीडियो देख सकते हो, कच्छू गोलियां हमने किस प्रकार तैयार की थी, वो आपने ले लेनी है बीस ग्राम। बीस ग्राम आपने कच्छू गोलियां लेके आपने फिर उस बीकर के अंदर घेर देनी है और फिर दोबारा उसको छह घंटे की चौथे दिन फिर आंच पे पकाना है। फिर जो लास्ट के तीन दिन बचेंगे आपके, जो आपका पांचवा, छठा, सातवां दिन होगा, आपने क्या करना है, उसको हर रोज तीन दिन छः छः सात सात घंटे की आंच पे पकाते रहना है। ये एक जरूर ध्यान रखना है, जब जब चीज डालते रहोगे इसको ढकते रहना है, इसको हवा नहीं लगने देनी। और जो सातवां दिन होगा उसके बाद उसको आपने फिल्टर कर लेना है, मतलब उसको फिर आपने आठवें और नौवें दिन धूप में रखना है, बीकर हिले ना, जो चीज होगी नीचे बैठ जाएगी और जो हमारा ऑयल है वो तैयार होकर ऊपर आ जाएगा। पीछे मैंने खरातीन तेल बनाया था तो फिल्टर करने का तरीका मैंने आपको बताया था, हम फिल्टर कैसे करते हैं, तो आप उसको फिल्टर कर सकते हैं। उसके बाद जो आपका मटेरियल बचेगा वो आपका फिर किसी काम का नहीं होगा, उसको आप गिरा दें, जो नीचे बैठ जाएगा, जो ऑयल ऊपर आएगा वो आपका तीला तैयार है। बहुत ही आराम से, बहुत ही आसान तरीके से बनने वाला ये ऑयल है और इसका रिजल्ट हमें बहुत अच्छा मिला। ये कोबरा ऑयल की बराबरी कर चुका है कच्छू ऑयल। इसने बहुत ही अच्छा शाबत, इंतशार और बहुत ही बढ़िया बेहतरीन हमें रिजल्ट दिया, तो हमें बहुत खुशी हुई। और आज इसी ही चीज को लेके मैं आपके सामने आया और बहुत ही जल्द मैं आपको पाँच से छह दिन के अंदर अंदर इसकी लाइव जो वीडियो मैंने बनाई है और वो भी साथ तो साथ आपको अब सामने रखूंगा सारी भी, मैंने किस तरीके से इस ऑयल को तैयार करा था, कैसे वो ऑयल मेरे पास तैयार हुआ, कैसे वो ऊपर आया और कैसे हमने उसको फिल्टर करा। मैं हर एक चीज आपको अब आगे दिखाऊंगा कुछ दिनों तक, ठीक है जी, क्योंकि छह सात नुस्खे और छेड़ रखे हैं तो उनके कारण ही हमारा टाइम नहीं लग रहा। इतने दिनों बाद आपसे राब्ता हुआ, बहुत दोस्तों के खूब मैसेज आए कि आप वीडियो डालो, हमें बहुत खुशी होती है जब आप वीडियो डालते हो, आपकी आवाज़, आपके जो तरीका है समझाने का हमें बहुत अच्छा लगने लग चुका है। तो देखिए ये जो चीज़ मुझे मिली है ये मेरे पिताजी के बदौलत, सिंह साहब जी के बदौलत मुझे मिली है और इसका मैं आदर सम्मान सारी ज़िंदगी करता रहूँगा कि उन्होंने मुझे इस काबिल बनाया।
तो आप सभी से भी जिन दोस्तों ने सिंह साहब जी से सीखा और मेरे से भी बेहतरीन तरीके से सीख कर वो आगे अपने रोजी रोटी भी चला रहे हैं और लोगों का भला भी कर रहे हैं तो मुझे बहुत खुशी है इस चीज़ की। तो दोस्तों, इस तीले को तैयार करें, कुछ भी इसमें ऐसा नहीं है कि आपको ना मिले और कुछ भी ऐसी चीज़ नहीं है जो आपको समझ ना आए। बहुत ही आसान तरीके से बनने वाली चीज़ है और अगर फिर भी आपको समझ में नहीं आता, आप मेरे को वॉइस मैसेज करा करें, क्योंकि मेरे पास यूट्यूब खोलने का दोबारा टाइम ही नहीं होता, क्योंकि हमारे हज़ार हज़ार, दो दो हज़ार तो मैसेज ही आ जाते हैं दिन के, सारा दिन उसी में निकल जाता है दवाई बनाने में, रात मैसेजों के रिप्लाई और बात तो देने में। तो दोस्तों, इस तीले को तैयार करें। और मेरे जो कनाडा वाले और इंग्लैंड वाले जो दोस्त थे और यूएसए वाले, उन्होंने स्पेशल जो हमसे चांदी बनवाई थी, ये देखिए, ये चांदी हमने तैयार कर ली है, आप ये देख सकते हैं। तो आपने क्या करना है दोस्तों, जिन जिन दोस्तों ने ये पान वाली चांदी लेनी है, ये हमने तैयार कर ली है, खूब इसका रिज़ल्ट मिला, क्योंकि कनाडा में दो दोस्तों को भेजी थी, उन्होंने खूब इसकी तारीफ़ करी। तो आज मेरे को खुशी है कि जो दोस्त इनको लेना चाहते हैं, मेरे को वॉइस मैसेज करें। ठीक है जी। और कुछ दोस्तों ने हमारे पास कली पारा शोरे वाली, अंडे वाली थी जो उसकी डिमांड करी है तो वो भी हमने ये देखिए दोस्तों तैयार कर ली है बहुत बड़ी मात्रा में। ठीक है दोस्तों, आप सभी को पता है कि गर्मियों के दिन आ चुके हैं तो जो पान वाली चांदी है, कली शोरे वाली है, ये बहुत ही बेहतरीन ठंडक डालती हैं, काम करती हैं और मणि को गाढ़ा भी बनाती हैं और शरीर में ठंडक लेके आती हैं। और कुछ दोस्तों ने मेरे को दोबारा फिर बात बोली कि हमें हनीमून कोर्स की गोलियाँ चाहिए, सिंगरफ की गोलियाँ चाहिए। तो देखिए दोस्तों, हनीमून कोर्स की गोलियाँ हमारे पास तैयार हो चुकी हैं। बस कुछ दिन तक सिंगरफ की गोलियों द्वारा मैं तैयार करूँगा, क्योंकि उसमें भी टाइम लगता है। तो फिर आपको उसके बारे में मैं इस यूट्यूब पर ही बता दूँगा भी तैयार हो चुकी हैं। और बहुत ही आराम से, सहज से आप इस तीले को तैयार करें, इसका फ़ायदा उठाएँ। और मैं आज रात एक दो वीडियो और अपलोड करूँगा जो मैंने बना ली हैं। उन नुस्खों का मेरे को रिज़ल्ट मिल चुका है। बहुत ही आसान और छोटे से नुस्खे हैं। और एक एक दो और मेरे को बहुत ही बेहतरीन तरीके वाले जो कैप्सूल मैंने तैयार किए हैं, जो दोस्त लेना चाहते हो वो मेरे को वॉइस मैसेज करें, वो टाइमिंग के लिए हैं। हज़ार एमजी का कैप्सूल मैंने एक तैयार किया है, जो दोस्त उसको लेना चाहते हो वो मेरे को वॉइस मैसेज करें। और जो दोस्त उसका नुस्खा खरीदना चाहते हैं वो भी मेरे को वॉइस मैसेज कर सकते हैं। जो दोस्त ठंडे एरिए में हैं उनके लिए तो बहुत ही बेहतरीन ये काम करेगा। और दोस्तों, जिन दोस्तों को आपने कोई भी नुस्खा देना होता है सेक्स का, सबसे पहले उसको याद रखें कि उसका पेट ज़रूर चेक करें कि वो साफ़ है कि नहीं। ठीक है जी, उसके मिजाज को चेक करें, उसके बाथरूम को, उसके हर एक चीज़ को जो हमारे इस इल्म में है उसको जांचें, उसके बाद ही उसको दवाई दें। बिना सोचे समझे उसको ये नहीं कि पैसे कमाने के चक्कर में आप कोई भी दवाई उसको देते रहो। पहले उसका ध्यान रखें, पेट की सफ़ाई दोनों टाइम उसकी ध्यान रखे भी हो रही है कि नहीं हो रही, वो परहेज कर सकता है कि नहीं, उसको परहेज बोलो अच्छे से।
क्योंकि इसमें आपका कसूर नहीं है, उसमें उस बंदे का कसूर निकलेगा अगर आपने उसको नहीं बताया। फिर उसको बताएँ अच्छे से कि आपने खट्टी तली चीज़ें नहीं खानी, आपने ये चीज़ें खानी है, उसको डाइट बताएँ अच्छे से। हमेशा अकेली दवाई नहीं काम करती, उसके साथ का जो भोजन है, जो डाइट लेगा अच्छे से, वो ही काम करेगी, वही उस चीज़ को बढ़ाएगी। तो हो सके जिन जिन दोस्तों ने मेरे से दवा ली, मेरे को फ़ायदे बताए, मेरे को प्यार दिया, मैं उनका बहुत ही बहुत ही ज़्यादा शुक्रिया अदा करता हूँ और बहुत ही जल्द आपके सामने वो ऐसे ही नुस्खे रखता जाऊँगा। मौसम हमारे खुल चुके हैं तो लंबे दिन होने के कारण अब बढ़िया काम भी फिनिश हो जाता है और आप सभी के साथ राब्ता बनता रहेगा। तो बहुत दिनों बाद आज आपके सामने एक बढ़िया सा नुस्खा मैंने रख दिया है। मेरे दोस्तों, इसको तैयार करें, ये सिंह साहब जी के बेहतरीन नुस्खे हैं। ये हमारे पाकिस्तान के अरबाज जी का बहुत ही बेहतरीन नुस्खा था, जिन्होंने आजमाया था, फिर सिंह साहब जी को बताया था। तो आज सिंह साहब जी ने उसको थोड़े से चेंजेस करे हुए थे, तो जब उन्होंने हमें बताया तो हम नोट करते रहे। आज जब बनाकर उसका फ़ायदा उठाया तो बहुत खुशी हो रही है। तो दोस्तों, ज़्यादा लंबी बातें ना करते हुए आप इस नुस्खे को तैयार करें, मेरे को इसके फ़ायदे बताएं, इसका रिजल्ट बताएं। और जो दोस्त इसको लेना चाहते हैं, बहुत ही सस्ता सा ये नुस्खा है, ठीक है जी, बहुत ही बेहतरीन इसका रिजल्ट है। जो दोस्त इस तीले को लेना भी चाहता हो तब भी मेरे साथ इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकता है, ठीक है दोस्तों। और जिन्होंने पान वाली चांदी और कलीपारा शोरे वाली लेनी हो वो भी मेरे को वॉइस मैसेज कर सकता है। और जिन दोस्तों ने हनीमून कोर्स की गोलियां लेनी है वो भी, और जिन्होंने टाइमिंग के लिए कैप्सूल लेने हैं वो भी मेरे को मैसेज कर सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, यही प्यार हमें आगे लेके जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद मेरे दोस्तों।